दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे वृषभ लव राशिफल मार्च 2023, टॉरस यानी कि वृषभ राशि वालों, आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, आपकी रिलेशनशिप की स्थिति कैसी रहेगी, मार्च का महीना आपके लिए कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। दोस्तों मार्च का लव राशिफल शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा लव राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है, उसी के अनुसार इस लव राशिफल को देखें बस उन्हें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों ये पूरा महीना जो है वो चार ग्रहों से परिवर्तित होने वाला है। चार ग्रहों का गोचर में परिवर्तन होगा। पांच परिवर्तन है वैसे, क्योंकि बुध का परिवर्तन दो बार है और बुध महीने के लास्ट में इकतीस मार्च को दूसरा परिवर्तन करेंगे, इसलिए वो इतना मायने नहीं रखता है इस रीडिंग में। तो यहाँ पर आपको बताते हैं कि गोचर में कौन-कौन से परिवर्तन हैं, ये चार परिवर्तन जो हैं, और ये आपकी लाइफ में कैसे बदलाव लाएंगे, ये हम आगे विस्तार से जानेंगे। तो पहले परिवर्तन जान लेते हैं। सबसे पहला परिवर्तन 12 मार्च को मिथुन में मंगल, और दूसरा परिवर्तन भी 12 मार्च को मेष में शुक्र, 14 मार्च को मीन में सूर्य और 16 मार्च को मीन में बुध, फिर 31 मार्च को मेष में बुध। तो ये ऐसे पांच परिवर्तन हैं। अब जानते हैं कि आखिर आपके लिए परिवर्तन क्या परिवर्तित करेंगे और आपकी स्थिति मार्च में कैसी बनाकर रखेंगे, आपके लिए क्या कुछ बदल सकते हैं ये परिवर्तन, आइए जानते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे लोग जो लोग सिंगल हैं उनकी, उसके बाद में love life, no contact situation, married life, extra marital affair, सभी के बारे में बात करने के बाद में वीडियो के लास्ट में आपको बताएंगे तीन राशियों के नाम। अगर उन तीन राशियों में से किसी एक राशि का पार्टनर आपका होता है तो आपके लिए यह महीना लकी बन सकता है। चलिए शुरू करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले जो लोग सिंगल हैं उनके लिए क्या स्थिति रहने वाली है। बहुत ही विशेष स्थिति उन लोगों के लिए है और मैं तो ये कहूँगा कि सबक लेने, सीख ले, सीख लेने के लिए और समझदारी के लिए कुछ बातें ज़रूर मैं बोलूँगा। बहुत कुछ यहाँ से आपको सीखने को मिलेगा। अगर आप किसी के साथ डेट करना चाहते हैं, किसी को पसंद करते हैं, किसी को प्रपोज करना चाहते हैं या किसी के साथ दोस्ती करना चाहते हैं, आपके लिए वैसे तो यहाँ पर स्थितियाँ दिख रही हैं कि आपका एक तरफा प्यार बहुत मुसीबतों में चल रहा है और उसकी वजह है, अभी ये वजह 12 मार्च तक बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आपके इमोशंस, आपकी फीलिंग्स बढ़ती ही जा रही है उसके लिए, लेकिन उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है और आपको जल्दी भी है कि वो मान जाए, लेकिन आपको कहीं ना कहीं वो जल्दबाजी जो आप चाहते हैं कि मान जाए, वो चीज़ हो नहीं पा रही। मंगल आपके द्वितीय भाव में और आ जाएगा अभी आपकी राशि में है उग्रता, आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, क्यों नहीं मान रहा है, आपका ईगो बहुत बोल रहा है, और वही बात है जो उसे पसंद नहीं आ रही है आपके अंदर कि इतना ईगो किस बात का है। और रिलेशनशिप में ईगो ही तो है सबसे बड़ी प्रॉब्लम, और वो आपसे ज़्यादा समझदार है, इसलिए वो समझता है कि ईगो जब इतना है तो ये हमारे लायक नहीं या हम इसके लायक नहीं, इस रिश्ते में कोई भी स्थिति अच्छी नहीं बन सकती है। तो मंगल जब द्वितीय में जाएगा तो आपका ईगो डबल हो जाएगा, मैं तो ये कहूँगा चार गुना हो जाएगा, क्योंकि अभी तक ईगो सिर्फ एक तरह से हाव भाव में, आपके बिहेवियर में नज़र आते थे या व्यवहार में, बस केवल उसे नोटिस करता था वो व्यक्ति या करती थी। लेकिन अब आपके मुंह से आपका घमंड, आपका ईगो झलकेगा। आपकी वाणी पर आपको बहुत नियंत्रण रखने की ज़रूरत है। आपकी वाणी आपकी बनी बनाई बात बिगाड़ सकती है। जो लोग इम्प्रेस हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, वो भी आपसे दूर भाग जाएंगे। इसलिए यहाँ पर ये सीख लेने की ज़रूरत है, अगर उस व्यक्ति को दूर नहीं भगाना है तो अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें। कम बोलेंगे तो बात जल्दी बन जाएगी। कहने का मतलब जितना कम बोलें उतना ज़्यादा प्रभावित होगा कोई भी व्यक्ति आपसे। अब बात करते हैं लव लाइफ की, रिलेशनशिप की। जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए पंचमेश बुध और चतुर्थेश सूर्य, ये दोनों की स्थिति परिवर्तित होगी। बुध जो है वो 16 मार्च को मीन में जाएगा तो नीच का हो जाएगा, तो ये कह सकते हैं, और पंचम भाव पर दृष्टि भी डालेगा। सूर्य जब मीन में जाएगा 14 मार्च को, तो ये दोनों ग्रह ही इस चीज़ को दर्शाते हैं कि आपके इमोशंस, आपकी फीलिंग्स, वो व्यक्ति आपका जो पार्टनर है वो उतना समझ नहीं पाएगा और आपकी बात का गलत मतलब निकाला जाएगा। आपकी हर बात, क्योंकि एक तो मंगल का भी यहाँ पर सहयोग रहेगा कि आप कुछ बोल रहे हैं अलग ही टोन में बोल रहे हैं और वो बड़ा चिढ़ जाएगा आपकी बात से कि ऐसे कैसे बात कर रहे हो। तो आपका पार्टनर जो है वो आपकी बातों से चिढ़ेगा, आपके बिहेवियर से चिढ़ेगा और बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाएगा। या ये कहें कि आपकी बात में जो बोलने का एक तरीका है, एक ढंग है, उसमें बदलाव वो देखेगा और हो भी सकता है बदलाव हो जाए, और हो सकता है कि आपकी सिर्फ समझाने का जो तरीका है वो डिफरेंट हो जाए, जो कि उसे पसंद ना आए या उसे समझ में ना आए। तो कुछ ऐसे शब्द, कुछ ऐसे एग्जाम्पल आपके मुंह से निकलेंगे जो पूरे रिलेशनशिप में गलतफहमियों की बौछार कर देंगे, बहुत सारी तकलीफ़ें भर देंगे।
नेगेटिविटी का बहुत ज़्यादा यहाँ पर पूरी तरह से स्थिति दिख रहा है, बार बार नेगेटिविटी आती हुई दिख रही है। लेकिन फिर 31 मार्च से ये कम भी हो जाएगी, यानी कि 16 से 31 मार्च आधे महीने ये रहेगी और इससे प्रॉब्लम बढ़ेंगी। उससे पहले 16 मार्च से स्थितियाँ, 16 मार्च से पहले स्थितियाँ या 14 मार्च से पहले स्थितियाँ लव लाइफ में बहुत अच्छी हैं। बल्कि मैं ये कहूँगा कि 12 मार्च से पहले तो और भी ज़्यादा अच्छी स्थितियाँ हैं। 12 मार्च तक आपके रिलेशनशिप में बहुत कुछ अच्छा रहेगा, बहुत कुछ अच्छा आपको दिखाई देगा। अब बात कर लेते हैं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की। तो जो लोग नो कॉन्टैक्ट में हैं उन्हें इतना समझ लेना चाहिए कि आपके पार्टनर अब आपसे दूर होना चाहते हैं, वो आपसे दूर जाने की जिद कर रहे हैं और वो आपसे परेशान हो चुके हैं। सच्चाई तो ये है कि उनकी लाइफ में कोई और आए या ना आए, लेकिन वो आपको अपनी लाइफ से निकालना चाहते हैं और इसी से, इसी वजह से वो आपसे दूर भाग रहे हैं कि उन्हें आपसे बहुत ज़्यादा परेशानी हो गई है, बहुत नेगेटिव है। लेकिन वो अगर कोई उनका पास्ट में रिलेशनशिप रहा है तो उससे ज़रूर संपर्क साधने की कोशिश कर रहे हैं, उससे बात ज़रूर करने की कोशिश कर रहे हैं कि उससे ही बात हो जाए, कम से कम इसे छोड़ने के लिए एक सहारा मिल जाएगा। तो ये स्थिति है। अब बात करते हैं तो मैरिड लाइफ की बात करें। मैरिड लाइफ में सप्तमेश मंगल बनते हैं, मंगल परिवर्तन भी करेंगे। मैरिड लाइफ में मतभेद हैं, मतभेद चल रहे हैं, 12 मार्च तक ये चलेंगे। उन्माद, झगड़ा, कलेश थोड़ा थोड़ा चल रहा है, स्थिति खराब तो चल रही है मैरिड लाइफ में, लेकिन यहाँ पर आपकी मैरिड लाइफ की स्थिति अब थोड़ी ठीक होगी, थोड़ी ठीक होगी और पॉजिटिव स्थितियाँ होंगी। लेकिन इसमें एक चीज़ बहुत ही सावधानी वाली बात यह है कि 16 मार्च के बाद में या 14 मार्च के बाद में स्थितियाँ खराब होंगी धीरे धीरे और 12 मार्च से ही शुरुआत हो जाएगी। तो शुक्र की वजह से, शुक्र राहु युति की वजह से आपके पार्टनर आपको चीट कर सकते हैं, किसी और के साथ में सहवास कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा आपको इस बात से तकलीफ़ होगी कि वो आप में उनका इंटरेस्ट थोड़ा कम हुआ या ख़त्म हो गया है, वो आपको अब परेशान नहीं कर रहे हैं। आपको जो शिकायतें थी वो उन्होंने कहीं ना कहीं सुन ली, वो शिकायतें वो एक तरह से आपको शिकायत नहीं, शिकायत करने का मौका नहीं दे रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें होंगी जो आपको एक वक्त तक लगेगा कि ठीक है, लेकिन महीने में आपको कुछ इस चीज़ का भी एहसास होगा कि आपने उनके साथ गलत कर दिया या आपके साथ में अब गलत हो गया है, इस चीज़ का भी एहसास आपको हो जाएगा। मैरिड लाइफ में आपके लिए स्थितियां खराब हैं, लेकिन एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में स्थितियां बहुत अच्छी हैं। एक्स्ट्रा अफेयर में जो लोग हैं उनके लिए स्थितियां वैसे भी अच्छी बन रही हैं, लेकिन शुक्र और अच्छी बना देगा। तो आप दोनों के बीच में एक दूसरे के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताना, एक दूसरे से फिजिकली मिल पाना, बहुत ज़्यादा एक दूसरे के साथ में अच्छा संबंध बन पाना, बहुत ज़्यादा एक दूसरे की केयर करना, बहुत ज़्यादा प्यार हो जाना और बहुत ही क्लियरिटी मिल जाए आपके प्यार को, बहुत ज़्यादा आपके लिए खर्चे करना, बहुत खास स्थितियाँ मतलब पूरे 12 मार्च से बनी हुई रहेंगी पूरे महीने। तो ये स्थिति है। दोस्तों, यह था आपका लव राशिफल। अब जानते हैं तीन राशियों के बारे में। पहली राशि सिंह राशि, दूसरी राशि कुंभ राशि, तीसरी राशि मेष राशि है। अगर इन राशियों के पार्टनर आपके हैं तो आपके लिए महीना लकी बन सकता है। दोस्तों, अगर राशिफल पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में अपनी राय जरूर दें, कमेंट बॉक्स में जय श्री राधे लिखें। और अगर आप ये कहना चाहते हैं कि रीडिंग बहुत नेगेटिव है, तो जब रीडिंग करते हैं उससे कुछ घंटे पहले हमें भी नहीं पता होता कि ये नेगेटिव इतनी होने वाली है, क्योंकि ग्रहों के अनुसार बताया जाता है जो भी है। मैं खुद आश्चर्य में हूँ कि इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी इस चीज़ में निकल के आ रही है। तो मैं तो आपको यही कहूँगा, इसके लिए आपको उपाय करने चाहिए और उपाय के लिए आप हमारे दूसरे channel remedies with Atul ji पर जाकर के कोई भी अच्छा उपाय जो आपके समस्या के संबंध में हो उसे करके अपनी समस्या को थोड़ा कम कर सकते हैं, उससे राहत आपको मिल सकती है। दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।